Hello guys, welcome back to my channel. इसमें बात करने वाले हैं Nifty 50 prediction for tomorrow, यानी कि कल फ्राइडे को क्या हो सकता है। मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि भाई जो सेंटीमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव है एंड वैसा ही कुछ आज मार्केट में देखने को मिला। मार्केट की ओपनिंग अच्छी हुई थी। तो मैं बता दूं इस वीडियो में हम जानेंगे सबसे पहले आज मार्केट ने क्या किया, उसके बाद मैं आपको बताने वाला हूं कि आज हम मैंने कहां पर ट्रेड दिए थे आपको टेलीग्राम चैनल पर प्लस मेंबरशिप ग्रुप पर। उसके बाद हम बात करेंगे कि कल कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है जहां पर आपको ध्यान देना है या फिर जहां पर आपको ट्रेड मिल सकती है। आप लोगों को बताना चाहूँगा टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। अगर आप नए हो मार्केट में, इंट्राडे करते हो, ऑप्शन बाइंग करते हो तो जल्दी से ज्वाइन करो, because उधर मैं लाइव रहता हूँ और आप लोगों को अच्छी खासी मैं ट्रेड्स प्रोवाइड कराता हूँ। मैं ये भी बताऊँगा कि आज कहाँ पर मैंने एक बड़ी ट्रेड दी थी जो टेलीग्राम पर मिली एंड अच्छा खासा वहाँ से टारगेट मिला। तो हमारा मार्केट ओपन हुआ कहीं पर अगर आप देखेंगे तो ये बहुत बड़ा गैप किया था। कल हमारा मार्केट जो क्लोज हुआ था वो था 18,180 के आसपास। हमारा मार्केट जो ओपन हुआ वो हुआ 18,260 के आसपास। ऐसा क्यों हुआ? Because of Dow Jones और नैस्डैक यानी कि यूएस का मार्केट कल काफ़ी अच्छा क्लोज हुआ था, उसी को देखते हुए हमारा मार्केट ओपनिंग अच्छी किया, लेकिन जो प्रेशर था वो मार्केट में कंटिन्यू था। एंड अगर आप पूरे दिन का चार्ट देखोगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ गिरावट नज़र आएगी, रिकवरी कहीं पर देखने को नहीं मिली। अगर आप वहीं कल का चार्ट देखेंगे तो ये पाँच मिनट का चार्ट है, हमारा कल मार्केट गिरा था, then उसके बाद एक रिकवरी दिखाया, बट आज वो भी देखने को नहीं मिली। एंड ये सीधा सीधा इंडिकेट कर रही है कि कल भी हमारा मार्केट गिर सकता है। तो आपको बताऊंगा पहली जो मेंबर्स ट्रेड थी वो हमारी थी जो हमारा फर्स्ट फाइव मिनट कैंडल है उसके ऊपर, यानी कि यहाँ से पंद्रह पॉइंट का हमें पहला टारगेट मिला। Then उसके बाद मैंने दूसरा ट्रेड दिया था eighteen thousand two sixty eight के नीचे। अगर आप एक मिनट के चार्ट पे जाके देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि वहाँ पर मैंने क्यों दी थी। प्लस मैंने स्क्रीनशॉट वगैरह टेलीग्राम पर शेयर किए थे। तो 268 से दो ट्रेड थी यहाँ पर, एक था जो थोड़े से रिस्की है वो 268 के नीचे बाय करेंगे और जो सेफ साइड है वो लोग 255 के नीचे बाय करेंगे। तो अगर दोनों का टारगेट देखें तो 268 से जब मार्केट गिरना चालू हुआ तो सबसे पहले उसको सपोर्ट मिला 236, जो कि मैंने ऑलरेडी मॉर्निंग में बता दिए थे, लेवल्स इंपॉर्टेंट हैं। वहाँ से थोड़ा सा रिकवरी या फिर बोला जाए कि 250 के लेवल को रिटेस्ट किया मार्केट एंड अगेन बड़ा फॉल दिखाया। एंड जब मार्केट रुका तो वो रुका two eighteen thousand two one six के आसपास। अब खुद देख लीजिए कि 268 से लेके 216 ये था पहला टारगेट, या फिर अगर किसी ने 255 के नीचे बाई किया तो 255 से लेके 216 काफ़ी अच्छे टारगेट थे। आप चाहे जितना भी पैसा बना सकते हैं, यानी कि 10 पॉइंट पे आप एग्जिट कर सकते हो, 20 पॉइंट पे आप एग्जिट कर सकते हो। आपका एपेटाइट है, आपका एपेटाइट है कि आप कितना उसको रखना चाहते हैं, ठीक है। कुछ लोग होते हैं जो बड़ा रिस्क लेना चाहते हैं, बड़ा स्टॉप लॉस लगाना चा, चाहते हैं, तो उनको तो भाई ज़बरदस्त फ़ायदे मिल रहे हैं कुछ दिनों से, ठीक है। जो 10-15 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ रहते हैं उनको थोड़ा सा दिक्कत है, लेकिन आप सही टाइम पर करेंगे बाइंग तो वो दिक्कत भी नहीं होगी, जो कि मैं ऑब्वियसली बता रहा हूँ अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर। उसके बाद अगेन जब हमारा मार्केट ऊपर गया तो फिर मैंने आप लोग को बताया था एक एम पैटर्न, पहले इस इधर एक डब्लू फॉर्मेशन हुआ था, वो मैं आप लोग को और बताना चाहूँगा।
कि एक मिनट के चार्ट पे आ जाता हूँ उसके लिए, वहाँ पर मैंने आपको डब्लू पैटर्न के बारे में बताया था एंड वो भी हमारा ट्रेड सक्सेसफुल रहा था। तो मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ कि वो डब्लू पैटर्न हमारा कहाँ पर आया था। हमारा मार्केट ये एक मिनट का चार्ट काफ़ी बड़ा हो जाता है, इसलिए थोड़ा सा स्क्रीनशॉट लेके मैं बताना चाहूँगा कि कहाँ पर मैंने डब्लू ट्रेड दिया था और वहाँ से भी अपने अच्छे खासे पॉइंट बने थे। तो हमारा डब्लू ट्रेड अराउंड ग्यारह बजे, साढ़े दस, ग्यारह के बीच में चालू हुआ था। ये था हमारा वो डब्लू, जो कि ऑब्वियसली यहाँ पर मार्केट रुका, लेकिन जब इसको तोड़ा तो उसके बाद का ये पूरा टारगेट हमारा कैप्चर हुआ। अगर आप ऊपर का जो ये ब्लैक लाइन है यानी कि 18,250, because यहाँ पर थोड़ा सा रेजिस्टेंस एक्सपेक्टेड था और यहाँ पर मार्केट ने रेजिस्टेंस दिखाया भी है, तो वहाँ तक का टारगेट आपका बनता था। अब ये टारगेट कितना होता है वो मैं आपको बताना चाहूँगा। अगर आप लोगों ने इस ब्लू लाइन के ऊपर यानी कि 35 के ऊपर किया है तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पंद्रह पॉइंट, पंद्रह सोलह पॉइंट, या फिर अगर आप रुक के गए हैं तो फिर बीस पॉइंट का ये टारगेट आपको मिल जाता। उसके बाद उसके बाद एक और हमने ट्रेड दिया था एंड वो ट्रेड काफ़ी बड़ा हुआ। तो अगर आप देखेंगे तो चार ट्रेड हमारे ऑलरेडी हो चुके हैं और ग्यारह नहीं बजे हैं, ठीक है। तो मोस्ट ऑफ the time अपने जो ट्रेड्स रहते हैं वो ग्यारह बारह से पहले ही ख़त्म हो जाते हैं। तो अभी हम बात करेंगे लास्ट ट्रेड जो मैंने दिया आप लोगों को वो कितना बड़ा था। इधर एक ट्रेड और बना था लेकिन मैंने वो बताया नहीं because already चार ट्रेड हो गए थे तो मुझे उतना इंपॉर्टेंट लगा नहीं। यहाँ पर एक एम पैटर्न बनना था, उसके ब्रेकडाउन पे अगर आप देखें एम पैटर्न चालू हुआ तो ग्यारह बजे से, उसके बाद जो टूटा है वो टूटा है बारह बज के पंद्रह मिनट के बाद। वहाँ से भी एक अच्छा टारगेट मिला। लेकिन अगर आप इस ट्रेंड लाइन को नोटिस करेंगे, जो मैंने अपने टेलीग्राम पर शेयर भी किया कि भैया ये ट्रेंड लाइन को नोटिस करो, देखो, क्योंकि ये टूटती तो फिर बड़ा टारगेट मिलता। आप देख सकते हैं ये हमारी ट्रेंड लाइन है जो एक ऊपर से और एक नीचे से लाइन जा रही है। मार्केट हमारा बार बार इस ट्रेंड लाइन पे यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ नज़र आया और मैंने ये शेयर भी किया। उसके बाद अगर आप नोटिस करेंगे तो इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट था 18,188 के नीचे, वहाँ से मार्केट रिकवर नहीं किया एंड आपको एक बड़ा टारगेट दिया 18,115 से भी नीचे आज मार्केट चला गया था, बट मैं 115 तक मान लेता हूँ because वो हमारा लास्ट दिन का सपोर्ट था। तो अगर ये भी आप देखेंगे तो 18,088 से साठ पॉइंट से ऊपर का आपका ये ट्रेड बना, 10 पॉइंट से ऊपर का आपका ये ट्रेड बना, यहाँ पर 68 से 35 यानी कि अगर हम नीचे तक जाएंगे तो fifty, twenty five, thirty, forty five, fifty five, sixty five यानी कि 50 पॉइंट का यहाँ ट्रेड बना, 10 से 15 पॉइंट का यहाँ ट्रेड बना, उसके बाद 60 पॉइंट का यहाँ ट्रेड बना। आप खुद सोच लीजिए कि कितने सारे मैं ट्रेड्स आपको दिए हैं एंड काफ़ी सारे लोगों ने पैसा भी बनाया, जो मैंने आपको स्क्रीनशॉट शेयर भी किए हैं टेलीग्राम के ऊपर। तो ये तो हो गया कि भैया मैंने आपको आज कहाँ पर ट्रेड दिए थे, कहाँ पर पैसा बना। अब बात करेंगे हम कल के बारे में कि कल हमारे लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है, because market अच्छा खासा नीचे आ चुका है। अगर आप पिछले तीन दिन की बात करेंगे लगातार मार्केट गिर रहा है एंड जो कैंडल्स फॉर्मेशन है वो बहुत बड़ी हो रही है भैया, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो अगर पिछले दो दिन की कहानी देखें तो मार्केट ने 18,110 से 15 के बीच में जो पहले दिन सपोर्ट लिया था वो लिया था 15 के आसपास, जो दूसरे दिन थोड़ा सा नीचे खिसक गया तो 18,110 के आसपास सपोर्ट लिया। तो अब आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, अगर हमारा मार्केट कल मॉर्निंग टाइम में इसके नीचे क्लोज करता है, जो कि हमारा ये जो ब्लैक लाइन आपको दिख रहा है क्लियर कट, ठीक है, यानी कि 18,010 के नीचे अगर क्लोज करता है कल के दिन, तो आपके लिए ट्रेड बनेगा पहला, जो कि 18,100 एंड then 18,060। ये आपके लेवल्स हैं डाउन साइड। एंड आप लोग ये तो देख ही चुके होंगे अगर आप कंटिन्यू मेरे चैनल पे हैं कि मेरे जो लेवल्स रहते हैं वो कितना ज़्यादा सपोर्ट और रेजिस्टेंस की अच्छा काम करते हैं। वहाँ पर आपको कुछ देखने को मिलता है, ठीक है, कि हाँ यार कुछ इंपैक्ट आ रहा है, जो लेवल्स पे ये बंदे ने लाइन बनाई है वहाँ पर कुछ इंपैक्ट है। उसके अलावा अगर हम ऊपर की बात करें तो लास्ट के टाइम में आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिला है 18,140 के ऊपर, जो कि आपको सीधा सीधा क्लियर दिख रहा है, प्लस एक सपोर्ट ऊपर से देखने को मिला था 18,150 के ऊपर। तो अब क्या कर सकते हैं कल, उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। अगर हम मार्केट फ्लैट खुलता है या गैप अप या गैप डाउन होता है तो फिर सिनेरियो चेंज हो जाएगा। मान लीजिए फ्लैट हमारा मार्केट ओपन होता है तो ये 18,040 ये अपना इंपॉर्टेंट लेवल, 18,110 ये इंपॉर्टेंट लेवल, अगर इसके बीच में खुलता है जब भी इनको तोड़ेगा तो आपको ट्रेड मिलेगी, ठीक है। ये हो गया हमारा अगर हमारा मार्केट फ्लैट ओपन होता है। देखिए पहले से सोच के मत बैठिए मार्केट कहाँ ओपन होगा, जब मार्केट ओपन हो, ठीक है, उसके बाद आपको टाइम देता है वो, सोचिए उस टाइम में 5-10 मिनट कि मार्केट अब क्या हम कर सकते हैं। अगर गैप डाउन हो गैप अप हो, देखिए जो सिनेरियो था इतना गैप अप का नहीं था, लेकिन जब गैप अप हुआ तो हमने सोचा कि कहाँ पर ट्रेड बनाई जाए, कौन से लेवल हमारे ऑलरेडी फिक्स हैं कि कहाँ पर दिक्कत आ रही है मार्केट को, कहाँ पर रुक सकता है, कहाँ पर नहीं रुकेगा। तो वो चीज़ आप प्लान करिए, तब आप अच्छे से ट्रेड बना पाएंगे। उसके अलावा अगर हम 18,140 150 निकालते हैं तो अगेन हम 18,180 90 यानी कि 200 की रेंज में पहुंच जाएंगे। यहाँ पर अगेन आपके लिए रेजिस्टेंस क्रिएट हो चुका है, जैसा कि अगर आप यहाँ देखेंगे यानी कि 1 बजे के बाद मार्केट यहाँ हर्डल किया, काफ़ी देर यहाँ रुका, उसके बाद ब्रेकडाउन दिया है। तो भैया यहाँ पर सेलर्स काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं, इस बात को आपको समझना पड़ेगा। नीचे अगर हम 18,060 निकालते हैं तो फिर आपके लिए 18,000 का लेवल है। अगर गैप डाउन होता है तो फिर आप उसकी तरफ देखिए, लेकिन आपको पहले भी मैं ये चीज़ बता चुका हूँ, जब भी गैप अप या गैप डाउन होता है तो मार्केट हमारा पहले गैप अप गैप फिल करने का ट्राई करता है। तो अगर गलती से कल गैप अप ओपन होते हैं तो आप वापस से गैप फिल करने का ट्राई करिए, वहाँ पर ट्रेड बनाने का ट्राई करिए, तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर ऊपर की बात करें तो भैया हमारा 18,200 जब लेवल निकलेगा तब हम प्लान करेंगे ट्रेड के लिए, जो कि 18,235 एंड 250 या 60 के आसपास हम जा सकते हैं। ये है अपने कल का प्लान। बाकी हम बात कर लेंगे टेलीग्राम के ऊपर कि भैया कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है मॉर्निंग में, मैं आपको उधर बता देता हूँ कहाँ पर आपको ट्रेड लेनी है, कहाँ पर आपको नहीं लेनी, वो सब कुछ आपको उधर डिटेल में बताया जाता है, प्लस ट्रेड भी प्रोवाइड किए जाते हैं। सो अगर कुछ भी अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं। प्लस टेलीग्राम को ज्वाइन करें जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्योंकि वहाँ पर आपको मिलेंगी ट्रेड्स और ट्रेड मिलेंगी तो आप बनाएंगे पैसा। एक बार ट्राई करो ज्वाइन करने का, अगर आपको समझ आती है ट्रेड्स तो बहुत ही बढ़िया है, आप फ्री ऑफ कॉस्ट अच्छा खासा पैसा बना सकते हो धीरे धीरे। प्लस जो मार्केट में नए हैं उनको रिकमेंड करूंगा आप ज़रूर ज्वाइन करो, आपको काफ़ी कुछ समझने को मिलेगा। So thank you so much, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ।